नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। आई होप आप सारे अच्छे होंगे और अच्छे से पढ़ाई भी कर रहे होंगे, ठीक है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं CHSL 2020 Tier-1 15 April 3rd Shift के maths के क्वेश्चंस की, ठीक है। सारे क्वेश्चंस करेंगे, अच्छे से करेंगे, तो टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। chsl वाली प्लेलिस्ट भी पूरी हो जाएगी और एमटीएस का जैसा कि मैंने कहा था अच्छे क्वेश्चंस करवाऊंगा तो करवा दूंगा, है ना, टेंशन लेना नहीं है। तो Telegram Channel से जो लोग नहीं जुड़े जाके जुड़ जाओ, बार बार कहना पड़ रहा है। PDF उधर आपको मिल जाएगी और डाउनलोड कर लेना, खुद से प्रैक्टिस कर लेना और साथ साथ पेन कॉपी लेके बैठो। ठंडी है आई नो, बट चलो उठो, पेन कॉपी लेके 25 प्रश्न करके तब सोना है। तो चलो पहले प्रश्न पे आते हैं। कल किसी ने पूछा था कि आप इतनी जल्दी ऑफिस से आ जाते हो फिर वीडियो क्यों नहीं रिकॉर्ड कर देते, रिकॉर्ड करने के बाद 10 बजे से पहले कर दिया करो। पता है क्यों नहीं आती? क्योंकि अगर मैं 10 बजे दे, 10 बजे से पहले दे दूंगा तो आप लोग देख के सो जाओगे। 11 बजे आएगी तो आप एटलीस्ट ये रहेगा ना कि 11 बजे एक वीडियो के लिए जग रहोगे और साथ में 25 प्रश्न करके सोओगे, इस वजह से लेट आती है। पहला प्रश्न कहा गया, Rajni purchased an LED TV for this one and spend 800 on its transportation and 1000 on installation. At what price should she sell it so as to earn an overall profit of 20%। Rajni है जो 22,500 की टीवी खरीदती है मैडम, 800 रुपये इन्होंने खर्चा करा गाड़ी से मंगवाने में और 1000 रुपये इन्होंने मैकेनिक को बुला के दे दिया कि भैया फिट कर दो। टोटल इन्होंने कुल कितना खर्चा किया, आप कहेंगे 24,300 रुपये। देख लो 24,300। अब मैडम को चाहिए 20% प्रॉफिट। 20% प्रॉफिट मतलब कि अगर ये 5 की खरीदती तो इनको 6 का बेचना पड़ता। अब मैडम पता नहीं क्यों बेच रहे हैं, मुझे नहीं पता, लेकिन <laughs> 5 का खरीद के 6 का इस वजह से बेच रहे हैं कि 20% इनका प्रॉफिट हो जाए। तो काट दो फटाफट, पाँच चौको बीस, पाँच अट्ठे चालीस, पाँच छत्तीस जीरो, तो छः जीरो में जीरो, छः छक्के छत्तीस, छः अट्ठे अड़तालीस, तीन इक्यावन, छः चौको चौबीस, पाँच उनतीस, यानी 29,160 मैडम की जेब में आए। मैडम की जेब गर्म हुई और मैडम ने कहा ठीक है 20% का प्रॉफिट हो गया। अगला प्रश्न देख लो, कहा गया y बराबर टेन पैंतीस, तो आपको टू टेन फिफ्टी फाइव और प्लस कॉट फिफ्टी फाइव निकालना है, ठीक है। तो निकाल दो, निकालो फटाफट। देखो क्या कहा गया, y बराबर tan thirty five, two tan, आपको पता है कि two into tan thirty five को क्या, टेन फिफ्टी फाइव को क्या लिख सकते हैं, tan ninety minus thirty five लिख सकते हैं, और प्लस कॉट फिफ्टी फाइव को क्या लिख सकते हैं, कॉट नाइन्टी माइनस थर्टी फाइव लिख सकते हैं। Tan ninety minus theta cot theta, यानी two cot thirty five plus tan thirty five, value put कर दो आपका उत्तर आ जाएगा। तो यानी टू अपॉन वाई प्लस, ये देखो cot thirty five one upon tan thirty five, तो ये वाई सॉल्व कर लोगे तो ये हो जाएगा y square plus two upon y या two plus y square upon y. समझ, सिंप्लीफाई करना है, यहाँ पे लाइन ब्रेकट है। अब लाइन ब्रेकट आप सबसे पहले देखा करो, सात चार ग्यारह, पच्चीस में से ग्यारह घटेगा चौदह, चौदह उनतीस में से घटेगा पंद्रह, पंद्रह छत्तीस में से घटेगा इक्कीस, इक्कीस पैंतालीस में से घटेगा चौबीस। इस तरह से प्रश्न करना होता है। कहा कि Vaibhav and Vignesh each travel a distance of 78 kilometre such that the speed of Vaibhav is faster than that of Vignesh, ठीक है।
आ, ऐसा कहा गया कि विघ्नेश और वैभव दोनों का वी से नाम दे दिया नल्लो ने, वरना वी वी लिखने में आसान हो जाए, कठिन हो जाएगा, ये नहीं समझ पाओगे अगर मैं शॉर्टकट लिखूँ ए और बी जैसे लिख देता हूँ अनुभव और विक्रम को, ठीक है, ब्रजेश को, लेकिन यहाँ इन्होंने कर दिया कि वैभव और विघ्नेश जो है वो अठहत्तर किलोमीटर दूरी तय करते दोनों अलग अलग। कहा गया वैभव की स्पीड विघ्नेश से ज़्यादा है, कहा गया उनकी स्पीड का सम इक्यानवे है और टोटल टाइम उनको तीन घंटे तीस मिनट का लगता है। तो आपसे कहा गया वैभव की स्पीड बताओ। देखो आपको अठहत्तर किलोमीटर ट्रेवल करना, अठहत्तर किलोमीटर अगर मैं बात दूँ कि वैभव जाता है, लास्ट वाला अच्छा ले रहा हूँ वैभव, तो इसको अठहत्तर प्लस भी लगेंगे। और आपको दिया गया कि अठहत्तर किलोमीटर अगर विघ्नेश जाता है तो उसको अठहत्तर बटे एच, यानी इसका एच, इसकी स्पीड मान लेना। टोटल टाइम लगा तीन घंटे तीस मिनट, यानी कि तीन से एक बटे दो घंटे, तीन से एक बटे दो, सात बटे दो घंटे हो जाएगा, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कहा गया कि उनकी स्पीड्स का जो सम है यानी वी प्लस एच बराबर इक्यानवे है। अब आप कोशिश करो कि वी और एच जो भी वैल्यू होगी, ठीक है, वी और एच जो भी वैल्यू होगी उसका सम इक्यानवे है, तो आप एक काम करो कि वी और एच की जो भी वैल्यू रखो वो अठहत्तर का फैक्टर बनाए, अठहत्तर का आ, क्या कहते हैं गुणनखंड हो। तो आप एक काम करो, आपसे पूछे किसकी स्पीड गई है, वैभव यानी वी की स्पीड पूछेगा। अगर वी बराबर पैंतालीस रखते हैं तो एच बराबर कितना रखना पड़ेगा, छत्तीस। यहाँ पे पैंतालीस रखोगे तो अठहत्तर बटे पैंतालीस यानी कि कितना बचेगा, छब्बीस बटे पंद्रह और प्लस अठहत्तर बटे छत्तीस यानी कि आपका हो जाएगा उनतालीस बटे या अट्ठारह। सॉल्व करोगे तो ये सात बटे दो नहीं आएगा। अगर बावन रखते हो वी की वैल्यू तो ये हो जाएगा अठहत्तर बटे बावन और प्लस अठहत्तर बटे इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी उन उनतालीस। तो आपको हो गया अठहत्तर बटे बावन यानी कि कितना हो जाएगा, देखो तेरह छक्के अठहत्तर, तेरह चौको बावन, दो तीन छः, दो दूनी चार यानी तीन बटे दो धन दो यानी कि हो जाएगा सात बटे दो। तो आपका वी बराबर बावन रखने पे सेटिस्फाई कर रहा है तो आप सीधे सीधे सेटिस्फाई करवा लो, क्यों नाटक करना। बिना वैल्यू पुट किए भी हो जाता, क्वाड्रेटिक से हो जाता, ठीक है, लेकिन इक्वेशन सॉल्व करने से बढ़िया है कि आप आराम से वैल्यू पुट कर लो, है ना। तो चलो आ, अगला प्रश्न देख लो। कहा गया printed price on your mathematics book is five fifty, if it is sold at two successive discount of twenty percent and thirty percent तो सेलिंग प्राइस क्या होगी। कहा गया पाँच सौ पचास रुपये की मार्केट प्राइस है। कहा गया दो डिस्काउंट दिए जाते हैं। अब बीस परसेंट का डिस्काउंट दिया गया तो यानी कि अगर दस की खरीदी जाती तो आठ की बेची जाती। तीस परसेंट डिस्काउंट का मतलब होता है कि अगर दस की खरीदी जाती है तो सात की बेची जाती, यानी अगर मार्केट प्राइस पाँच सौ पचास था तो सेलिंग प्राइस हो जाएगा इतना, पाँच दूनी दस, पाँच से ग्यारह, दो से ये कटा चार, चौवालीस गुणे सात आ गया यानी तीन सौ आठ हो गया। ऐसे भी कर सकते हो। अदरवाइज बीस और तीस का रिजल्टेंट डिस्काउंट तो एक्स प्लस वाई यानी पचास minus x y by hundred यानी छः सौ बटे सौ यानी कि छः, यानी कि चौवालीस परसेंट डिस्काउंट, चौवालीस परसेंट डिस्काउंट यानी कि छप्पन परसेंट में निकालना है, पचपन का छप्पन परसेंट, ये देखो पाँच सौ पचास का छप्पन परसेंट, सॉरी पाँच सौ पचास का छप्पन परसेंट तीन सौ आठ हो जाएगा। आप निकाल भी सकते हो, कहोगे पाँच दशमलव पाँच गुणे छप्पन, तो गुणा करोगे तो ये दो सौ अस्सी हो जाएगा, ये दो सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। तो आठ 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 दो दस तीन एक अंक बाद दशमलव तीन सौ आठ रुपये आ जाएंगे, ठीक है। देखो कहा क्या गया, x power four plus sixteen by x power four बराबर इतना है। अब यहाँ से आप एक्स अगर कहें x square plus four by x square को सी माने तो यहाँ से हमारा स्क्वायर कर दो, x power four plus sixteen by x power four plus eight is equal to c square हो जाएगा, यानी इसकी वैल्यू हो जाएगी सी स्क्वायर माइनस एट, और सी स्क्वायर माइनस एट बराबर कितना दिया गया सत्ताईस दो सौ सत्रह, यानी सी स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा सत्ताईस दो सौ पच्चीस, यानी कि यहाँ से सी बराबर हो जाएगा अंडर रूट में सत्ताईस दो सौ पच्चीस, यानी कि सत्ताईस दो सौ पच्चीस यानी कि तेरह चौको बावन, ये कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, हम्म, ये हो जाएगा आपका, देखो ये पच्चीस का वर्गमूल तो पाँच हो गया। अब कोई दो लगातार संख्याएं बताओ जिनको गुणा करने पे दो सौ बहत्तर है, तो अगर मैं बात करूं अट्ठारह नौ या एक सौ बावन, ये अट्ठारह नहीं होगा। अगर मैं सत्रह गुणे सोलह करूं, सोलह गुणे सत्रह तो सोलह सत्ते एक सौ बारह, सोलह एक नम, हाँ तो ये सोलह हो जाएगा, यानी एक सौ पैंसठ का वर्गमूल, इसका वर्गमूल एक सौ पैंसठ हो जाएगा। अब अगर x power x square plus four by x square बराबर एक सौ पैंसठ है, यानी इसकी वैल्यू आ गई एक सौ पैंसठ, किसकी, इसकी। तो यहाँ से अगर मैं x plus two by x को के मानूँ तो इसका स्क्वायर करोगे तो x power four plus four by x square plus four बराबर के स्क्वायर, के स्क्वायर माइनस फोर बराबर एक सौ पैंसठ, तो यहाँ से आपको के की वैल्यू निकालनी है, यानी के स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर हो जाएगा, के बराबर तेरह। कहने का मतलब आपको समझना ये है कि यहाँ से अगर एक्स स्क्वायर एक्स पावर मतलब x power four plus sixteen by x power four से x square plus four by x square निकालोगे तो इसमें दो लिख के इसका वर्गमूल निकाल देना, यानी आपको ऐसे करना है सत्ताईस दो सौ सत्रह प्लस आठ, आपको ये समझना पड़ेगा ये चार बनेगा, चार का दूना आठ, ये वर्गमूल निकाल लेना तो आपका कितना हो जाएगा, कितना आया था एक सौ पैंसठ। अब अगर x square plus one four upon x square बराबर एक सौ पैंसठ है तो यहाँ से x plus two by x कितना हो जाएगा अंडर रूट में एक सौ पैंसठ प्लस दो का ये वाले दो का दो गुना यानी कि चार, एक सौ पैंसठ प्लस चार एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल तेरह, ऐसे निकालना होता है। कहा गया कि राइट एंगल आइसोसेलेस ट्रायंगल यानी कि समद्विबाहु भी है और क्या है, समद्विबाहु भी है और समकोण भी है, और उसका एरिया दिया गया। देखो अगर ये ए हो ये ए हो तो ये ए रूट टू है, समद्विबाहु समकोण है, ठीक है, दोनों प्रॉपर्टी होल्ड कर रहा है। इसका एरिया क्या होगा, half into A into A यानी ए स्क्वायर बाई टू बराबर छः सौ छिहत्तर, यानी ए स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा दो गुणे छः सौ छिहत्तर, दो गुणे छः सौ छिहत्तर, यानी यहाँ से हमारा ए बराबर कितना हो जाएगा, पहले इसको फैक्टराइज करो तो दो गुणे दो गुणे ये कितना बचेगा तीन सौ अड़तीस, फिर दो करोगे तो कितना बचेगा एक सौ उनहत्तर, यानी कि ए बराबर हो जाएगा इसका वर्गमूल, यानी कि दो तो बाहर आ जाएगा और गुणे इसका वर्ग एक सौ उनहत्तर का वर्गमूल तेरह इंटू रूट दो, यानी ये छब्बीस रूट दो हो जाएगा ए की वैल्यू। अब पूछा गया हाइपोटेन्यूज यानी ए रूट टू की वैल्यू, तो कितना हो जाएगा छब्बीस रूट दो गुणे दो, यानी कि रूट दो का गुणा होगा छब्बीस रूट दो में, तो ये बावन हो जाएगा। आपको पता होगा डीआई का प्रश्न हम छोड़ के चलेंगे। डीआई की कंपाइल्ड वीडियो सीजीएल की जब आएगी उसके बाद सीएचएसएल की भी डाल दूंगा, तो टेंशन ना लेना।
कहा गया two circular football grounds of radius बयालीस एंड पैंतीस are to be replaced with a bigger circular ground, what would be the radius of new ground if the new ground has the same area sum of two small ground. यानी कि इसका एरिया और इसका एरिया मिला के तीसरे वाले का एरिया, आपको पता है कि पाई इंटू पहले का एरिया कितना हो जाएगा, पाई आर स्क्वायर होता है तो पाई इंटू बयालीस का स्क्वायर, दूसरे का हो जाएगा पाई इंटू पैंतीस का स्क्वायर, दोनों को जोड़ोगे तो पाई कॉमन ले सकते हो, यानी बयालीस का स्क्वायर प्लस पैंतीस का स्क्वायर, ये बराबर हो जाएगा पाई इंटू कैपिटल आर का स्क्वायर, ठीक है। अब आपसे रेडियस पूछी गई, यानी कि इसकी रेडियस यही निकालना है, तो पाई पाई कट गया, यानी कि आर बराबर कितना हो जाएगा अंडर रूट में बयालीस का स्क्वायर प्लस पैंतीस का स्क्वायर, ठीक है, बयालीस का स्क्वायर प्लस पैंतीस का स्क्वायर, पैंतीस का स्क्वायर कितना होता है सबको याद होगा, कितना होता है, पैंतीस का स्क्वायर होता है बारह सौ पच्चीस, ठीक है, ये बारह सौ पच्चीस हो गया। बयालीस का स्क्वायर सोलह सौ चार यानी कि सत्रह सौ चौंसठ टोटल हो रहा है, जोड़ दोगे तो ये कितना हो जाएगा पाँच चार नौ छः दो आठ सात दो नौ उनतीस सौ नवासी। अगले प्रश्न में कहा गया three numbers are in the ratio of this one, if difference between the greatest and smallest number is four eight, तो आपको बताना है कि वैल्यू ऑफ ग्रेटेस्ट नंबर। ध्यान से देखो, कहा गया तीन संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार अनुपात बारह, तीन बटे चार अनुपात पाँच बटे आठ अनुपात सात बटे बारह। अब चौबीस से गुणा कर दो, चौबीस से गुणा करोगे तो यहाँ पे छः से गुणा हो जाएगा तो ये अट्ठारह हो जाएगा, यहाँ पे तीन से गुणा हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा, यहाँ पे दो से गुणा हो जाएगा यानी चौदह, यानी तीनों संख्याओं का आपका रियल रेशियो आ गया अट्ठारह पंद्रह चौदह। कहा कि सबसे बड़ी सबसे छोटी का अंतर कितना आ रहा है, अट्ठारह माइनस चौदह चार, चार बराबर आपको दिया गया अड़तालीस। तो आपसे कहा गया ग्रेटेस्ट नंबर की वैल्यू, अगर चार बराबर अड़तालीस है तो अट्ठारह बराबर चार बराबर अड़तालीस, एक बराबर बारह यानी अट्ठारह बराबर अट्ठारह गुणे बारह, तो अट्ठारह दूना छत्तीस, अट्ठारह का नंबर अट्ठारह तीन इक्कीस, यानी कि दो सौ सोलह। तीन क्यों लिख रहा हूँ मुझे खुद ही नहीं पता, तो पढ़ते रहा करो, टाइम ना वेस्ट करो, है ना। क्या एक्स और वाई कोई कार्य दो सही दो बटे पाँच दिन में कर सकते हैं, यानी एक्स वाई दोनों मिलके करें तो पाँच दूनी दस दो बारह बटे पाँच दिन में हो जाता है। वाई और जेड के बारे में कहा गया कि अगर ये दोनों साथ करें तो तीन दिन में, और जेड प्लस एक्स के बारे में बात करें कि ये ये दोनों मिलके चार दिन में, तो कहा गया तीनों मिलके। अब एलसीएम ले लो, तीन चार बारह बटे पाँच का तो बारह यूनिट, यानी टोटल वर्क है बारह यूनिट। एक्स प्लस वाई बारह बटे पाँच दिन में यानी एक दिन में पाँच यूनिट, ये तीन दिन में यानी एक दिन में चार यूनिट, ये चार दिन में यानी एक दिन में तीन यूनिट। जोड़ोगे तो x plus x two x y plus y two y z plus z two z, यानी टू एक्स वाई जेड बराबर कितना आ जाएगा बारह, यानी x plus y plus z बराबर छः। अब अगर एक दिन में तीनों मिलके छः तो बारह करने में दो दिन लगेंगे, राइट। कहा गया tan square x minus three tan x plus two is equal to zero, तो एक्स की वैल्यू बतानी। देखो टेन एक्स बराबर एक रख दो तो एक माइनस तीन प्लस दो ये कितना हो रहा है जीरो, यानी कि अगर टेन एक्स बराबर एक रखने पे सेटिस्फाई कर रहा है तो एक्स बराबर कितना हो जाएगा पैंतालीस। यही निकालना था। आप अदरवाइज वैसे भी सॉल्व कर सकते हो, ये टेन स्क्वायर एक्स हो जाएगा minus two tan x minus tan x plus two, factorise करोगे तो आपका टेन एक्स बराबर एक आ जाएगा। अगला भयंकर सा दिखने वाला प्रश्न पढ़ो और मुझे बताओ, ठीक है, बताओ।
कहा गया thirty five percent of students in college are girls and rest are boys. देखो गर्ल्स और बॉयज़ का रेशियो दिया गया, कहा गया पैंतीस परसेंट गर्ल्स हैं और पैंसठ परसेंट बॉयज़ हो जाएंगे। देखिए total number of students is अट्ठाईस सौ, ठीक है, ओके, टोटल नंबर अट्ठाईस सौ है, तो टोटल नंबर आप यहाँ पे लिख लो अट्ठाईस सौ, ओके। कहा गया कि seventy five percent of boys, यानी बॉयज़ का सेवेंटी फाइव परसेंट यानी पैंसठ का तीन बटे चार, और पचासी परसेंट ऑफ गर्ल्स, पचासी परसेंट ऑफ गर्ल्स, ठीक है, पचासी परसेंट कितना हो गया, पैंतीस का पचासी परसेंट यानी पैंतीस गुणे सत्रह बटे बीस, इतना पास कर जाते हैं, ठीक है। तो आपसे कहा गया टोटल परसेंटेज जो पास हुए हैं, तो आप कोई काम फर्जी करो ही ना, पैंसठ का तीन बटे चार और पैंतीस का सत्रह बटे बीस निकाल लो, समझ आ रहा है। मैंने कहा पैंतीस का सत्रह बटे बीस यानी पैंतीस का पचासी परसेंट और पैंसठ का पचहत्तर परसेंट, आप पास कर दो, बात खत्म हो गई। तो पैंसठ का तीन बटे चार कितना हो जाएगा, चार से काटोगे, चार से काटोगे, पहले चार से काट ही दो या तीन से गुणा कर दो, तो एक सौ पंचानवे बटे चार यानी कि चार चौको सोलह पॉइंट सात पाँच, और इधर सत्रह बटे बीस, बीस से काटोगे तो बीस से पहले काटो ना, पहले सत्रह से गुणा कर लो, सत्रह पचे पचासी, सत्रह तिया इक्यावन और आठ उनसठ, इसमें बीस से डिवाइड करना है यानी दो से इसमें डिवाइड कर दो तो ये उनतीस दशमलव सात पाँच, जोड़ दोगे तो नौ आठ सत्रह एक अट्ठारह, चार दो छः एक सात पॉइंट पाँच हो जाएगा, ठीक है। अगला पाई चार्ट से रिलेटेड है, छोड़ दो। कहा गया ये sum of four thousand amounts to five thousand eight in three years at simple interest at X percent per annum. कहा गया अगर X plus two point six percent हो जाए तो आपको रिवाइज्ड मैच्योरिटी अमाउंट कितना मिलेगा। देखो हमें नहीं पता कि कितना परसेंट ब्याज मिलता था, हमें एक्स परसेंट दिया गया और तीन साल में कोई हमारा धन पाँच हज़ार आठ हो जाता है, ओके कोई दिक्कत नहीं। अब हमसे कहा गया टू पॉइंट सिक्स परसेंट ज़्यादा मिलने लगा, तो तीन साल में कितना सेवन पॉइंट एट परसेंट ज़्यादा मिलेगा। सेवन पॉइंट एट परसेंट चार हज़ार का कितना हो जाएगा, चालीस गुणे सात दशमलव आठ, यानी चार गुणे अठहत्तर यानी चार अठे बत्तीस, चार सत्ते अट्ठाईस और तीन इकतीस, यानी तीन सौ बारह रुपये और मिलेंगे। पहले मिलते थे पाँच हज़ार आठ, अब तीन हज़ार बारह, तीन सौ बारह और, यानी कि पाँच तीन दो जीरो रुपये मिल जाए। ग्रेट, अगले प्रश्न पे आते हैं। चलो ये बता दो क्या कहा गया, area of circle that is inscribed in a square of area, square of area this one. बताओ फटाफट। कहा गया एरिया निकालनी है उस सर्कल का जो एक स्क्वायर में इंस्क्राइब्ड है। स्क्वायर की एरिया कितनी है, एरिया देखिए सत्रह सही नौ बटे ग्यारह, यानी सत्रह गुणे ग्यारह धन नौ बटे ग्यारह, सत्रह गुणे ग्यारह कितना हो जाएगा, एक सौ सतासी और नौ, एक सौ छियानवे बटे ग्यारह, ठीक है। अब एक सौ छियानवे बटे ग्यारह स्क्वायर की एरिया है, यानी स्क्वायर की साइड कितनी हो जाएगी, अंडर रूट में इतना, ठीक है। अब देखो एक सौ छियानवे का वर्गमूल कितना हो जाएगा, चौदह बटे रूट ग्यारह उसकी साइड।
अब अगर चौदह बटे रूट ग्यारह किसकी साइड है, स्क्वायर की, तो उसके अंदर अगर कोई सर्कल बनेगा तो उसका रेडियस कितना हो जाएगा, साइड बटे दो, यानी कि सात बटे रूट ग्यारह। अब रेडियस सात बटे रूट ग्यारह हो गई तो उसका एरिया पाई आर स्क्वायर यानी बाईस बटे सात गुणे सात बटे रूट ग्यारह गुणे सात बटे रूट ग्यारह, तो हो जाएगा सात बटे ग्यारह और गुणे सात, क्योंकि रूट ग्यारह गुणे रूट ग्यारह ग्यारह हो जाएगा, तो ग्यारह दूना बाईस, दो सात से सात कट गया, दो सत्ते चौदह हो जाएगा। समझ आ गया। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न डीआई का, और डीआई वाले प्रश्न कुछ भी दिक्कत नहीं है, आप डीआई वाली प्लेलिस्ट खोल लो, ठीक है, और उसमें पाँच छः वीडियोज पहले से पड़ी हैं तो वो जाके देख लेना, बाकी ये वीडियोस तो आ ही जाएंगी सी सी एच एस एल और सी जी एल वाली। अगले प्रश्न पे आते हैं। कहा गया if the number this one is divisible by five and eight then the smallest possible values of P and Q will be. देखो five seven nine six eight three P Q, ये एक संख्या है। अब इसको हमें डिवाइड करना है पाँच और आठ दोनों से। देखो पाँच से डिविजिबिलिटी पे पहले आओ, पाँच से डिविजिबल होने के लिए कोई संख्या या तो यूनिट डिजिट जीरो होगा और या तो यूनिट डिजिट पाँच होगा। अब हमें स्मॉलेस्ट वैल्यू के लिए बात करनी है तो पी क्यू की वैल्यू हम जीरो ले लेंगे, यानी यूनिट डिजिट सबसे कम वैल्यू, तो क्यू बराबर हमने जीरो ले लिया, यानी क्यू की वैल्यू तो जीरो हो गई। अब क्यू की वैल्यू दो ही जगह जीरो मिल रही है तो उस पर आ जाएंगे, यानी हमारी संख्या अब बन गई पाँच सात नौ छः आठ तीन पी जीरो। अब आठ से डिविजिबिलिटी का रूल है, what is the divisibility rule of three और एट, कि लास्ट थ्री डिजिट से जो बनने वाली संख्या यानी तीन पी जीरो वो कटनी चाहिए किससे, आठ से। अगर पी बराबर जीरो रखूँ तो तीन सौ नहीं कटती, पी बराबर एक रखूँ तीन सौ दस भी नहीं कटेगी, लेकिन पी बराबर दो रखूँ, स्मॉलेस्ट रखनी है क्योंकि स्मॉलेस्ट आपसे पूछी गई तो स्मॉलेस्ट रख के ट्राई करोगे तो जीरो से शुरू करके टू पे आओ, पी बराबर दो रखोगे तो तीन सौ बीस, तीन सौ बीस आठ से कट रही है, यानी पी की स्मॉलेस्ट वैल्यू जीरो और क्यू की, क्यू पी की स्मॉलेस्ट वैल्यू दो और क्यू की स्मॉलेस्ट वैल्यू जीरो होगी। समझ आ गया। कहा गया tan theta plus cot theta बराबर फोर, तो आपको वैल्यू बतानी है इसकी। अब देखो अच्छा प्रश्न है, देखो tan theta plus cot theta four, तो इसका स्क्वायर कर दोगे तो मिलेगा tan square theta plus cot square theta बराबर कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर माइनस दो यानी कि चौदह। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर दो। कहा गया रेशियो निकालना है three into tan square theta plus cot square theta यानी फोर्टीन अपॉन टू इंटू ये लिखा one upon sine square theta into one upon cos square theta, ठीक है। तो देखो आप सबसे पहले समझो कि कॉसेक स्क्वायर थीटा और sec square theta minus four, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर थीटा इसको अगर सॉल्व करोगे तो ये लिखा गया साइन थीटा बटे cos theta plus cos theta बटे साइन थीटा बराबर चार, ओके, यानी sine square theta plus cos square theta बटे साइन थीटा कॉस थीटा बराबर चार, यानी यहाँ से साइन थीटा कॉस थीटा की वैल्यू आ जाएगी। या आप इसके इसको देखो one upon sine theta one upon cos theta, तो ये हो जाएगा सेक थीटा कॉसेक थीटा ये बराबर चार, तो इसकी वैल्यू चार, चार का स्क्वायर सोलह माइनस चार, ये पूछा गया। समझ आया ना। हमने क्या कहा, इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से हमारा सेक थीटा कॉसेक थीटा चार आ जाएगा, तो यहाँ पे उसका स्क्वायर लिखा यानी टू इंटू फोर का स्क्वायर, अच्छा टू इंटू फोर का स्क्वायर माइनस चार, तो आपको तीन गुणे चौदह बयालीस बटे बत्तीस माइनस चार अट्ठाईस, चौदह से काटोगे चौदह तीन बयालीस, चौदह दूना अट्ठाईस अनुपात तीन अनुपात दो हो गया। समझ आ गया। कहा गया तीन मीडियंस हैं P Q R Q S P और टी एन, और वो ओ पे काटती हैं। कोई ट्रायंगल है आर एस टी जिसकी तीन मीडियंस हैं, आर क्यू ये इसकी मीडियन हो गई, एस टी वाली एस पी यानी ये पी हो गई, और ये आपका कौन सा हो गया, एन हो गया। ये ओ पे काटती हैं। कहा गया आर एस टी की अगर एरिया, आर एस टी की एरिया अड़तालीस है तो आपको quadrilateral S Q O N की एरिया बतानी है, ये वाली एरिया एस क्यू ओ एन यानी ये वाली एरिया। आप एक चीज़ जानो कि अगर मीडियंस ओ पे मिलते हैं तो ये जो छोटे छोटे छः ट्रायंगल्स बनते हैं ये बराबर भागों में डिवाइड होते हैं, मतलब बराबर सबकी एरिया बराबर होती थी, यानी छः ट्रायंगल्स के एरिया अड़तालीस यानी एक का एरिया हो गया एक ट्रायंगल का छोटे वाले आठ। तो अगर आप क्वाड्रिलेटरल एस क्यू ओ एन को देखो तो इसमें दो छोटे ट्रायंगल्स हैं, यानी दो छोटे ट्रायंगल्स का एरिया कितना हो जाएगा आठ दूनी सोलह, ये पूछा गया था। अगले प्रश्न में कहा गया eight A cube plus B cube इतना, टू ए प्लस बी इतना, तो इसकी वैल्यू निकालें। देखो अगर मैं इसका क्यूब करने जाऊँ तो ये मिलेगा हमें eight A cube plus B cube plus three A B यानी three into two A into B यानी six A B into A plus B यानी टू ए प्लस बी यानी कि फोर बराबर हो जाएगा चौंसठ, यानी कि eight A cube plus B cube कितना है सोलह, इधर आ जाएगा यानी चौबीस ए बी बराबर अड़तालीस यानी ए बी बराबर दो, यानी कि आप यहाँ पे सीधे दिख रहा है कि ए बराबर एक पुट कर सकते हो, बी बराबर दो पुट कर लो, बी बराबर दो ए बराबर एक, तो यहाँ पे सोलह ए पावर फोर यानी सोलह प्लस बी पावर फोर यानी सोलह, तो आपका सोलह सोलह बत्तीस। अदरवाइज आप इसका स्क्वायर एक बार करते फिर जो आता उसका स्क्वायर करते तो भी ये मिल जाता। X minus one by two x चार दिया गया तो इसकी वैल्यू, अब देखो आपको ये दिख रहा होगा ये टू एक्स का क्यूब लिखा हुआ है, ये माइनस वन बाई एक्स का होल क्यूब लिखा हुआ है, यानी आपको इसके लिए two x minus one by x पता होनी चाहिए, तो दो से इसमें गुणा कर दो तो मिलेगा two x minus one by two x बराबर आठ, क्यूब कर दो तो ये हो जाएगा eight x cube minus one upon eight x cube, अच्छा sorry two x minus one upon x मिलेगा, तो eight x cube minus one upon x cube minus three A B यानी कि six into two x minus one by two x यानी एट बराबर आठ अठा चौंसठ है पाँच सौ बारह, यानी अड़तालीस इधर आ जाएगा, तो x eight x cube minus one upon x cube कितना हो जाएगा पाँच सौ बारह प्लस अड़तालीस पाँच सौ साठ। कहा कि ट्रायंगल ए बी सी में मीडियन बी ई और सी एफ परपेंडिकुलर है और एम पे इंटरसेक्ट करती हैं। देखो इसको मैं बेसिक से भी करवा सकता हूँ, फार्मूले से भी, लेकिन पता नहीं कौन सी मेथड मेरे दिमाग में इस समय आ रही है उसी से करवाऊँगा। कहा बी ई है ये और ये सी एफ है, सी एफ है, ठीक है, ये मीडियन है एक दूसरे को परपेंडिकुलर पे इंटरसेक्ट करती है, यानी ये वाला परपेंडिकुलर एम पे इंटरसेक्ट करती है। कहा कि बी ई पूरा नौ है, आपको पता है मीडियन जिस पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है वो दो अनुपात एक के अनुपात में डिवाइड करता है, यानी B M into M E two is to one होगा, यानी बी एम सिक्स होगा और ये थ्री होगा, ठीक है। सी एफ बराबर आपको दिया गया तेरह, सी एफ अगर तेरह है तो आपको सीधे सीधे पता है कि C M is to M F two is to one, यानी कि ये हो जाएगा ट्वेंटी टू बाई मतलब टू ये है, ये एक है, तो ये टू बाई थ्री हो जाएगा पूरे सी एफ का, यानी ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स बाई थ्री। तो आपसे ए बी सी की एरिया पूछी गई, ए बी सी की एरिया। आपको मैं बता दूं कि जो ये दो मीडियंस के मिलने पर ट्रायंगल बनता है, यानी ये वाला, इसकी एरिया पूरे ट्रायंगल की एक तिहाई होती है, ठीक है, इसकी एरिया पूरे ट्रायंगल की एक तिहाई। और इसकी एरिया निकालनी आसान है क्योंकि आपको देखो दो परपेंडिकुलर साइड्स हैं, यानी ये दोनों परपेंडिकुलर और इनका लंबाई पता है, तो आपकी जो पूरे ट्रायंगल ए बी सी की एरिया हो जाएगी वो हो जाएगी three times of triangle B M C की एरिया, और ट्रायंगल बी एम सी की एरिया निकल सकते हैं three into half into perpendicular side six into twenty six by three, तो थ्री थ्री कट गया, दो से ये कट गया, छब्बीस गुणे तीन अठहत्तर हो गया। बहुत आसान सा प्रश्न था, ठीक है। देखो कहा गया average of the squares of four consecutive even natural numbers is one twenty six. कहा गया कि चार क्रमागत क्या है, इवन नेचुरल नंबर्स, यानी कि सम भी हैं और नेचुरल संख्या भी, यानी पहली अगर ए माइनस फोर है, टू ए माइनस फोर है, तो दूसरी टू ए माइनस टू हो जाएगी, तीसरी टू ए हो जाएगी और चौथी टू ए प्लस टू हो जाएगी, ठीक है। अब आपको पूछा क्या गया, आपसे कहा गया कि कॉन्जिक्यूटिव इवन नेचुरल नंबर्स का स्क्वायर्स का एवरेज, स्क्वायर कितना हो जाएगा, इसका स्क्वायर ये हो गया, इसका स्क्वायर ये हो गया, इसका स्क्वायर ये हो गया और इसका स्क्वायर ये हो गया, इनका एवरेज एक सौ छब्बीस, तो योग कितना हो जाएगा, चार गुणे एक सौ छब्बीस, चार छक्के चौबीस, चार दूनी आठ, दो दस, चार एक कम चार एक पाँच, two A square plus two A, sorry two A square plus two A square, यानी कि four A square four A square eight A square हो गया, ठीक है, प्लस सिक्सटीन माइनस दो दूनी चार चौको सोलह, ये यहाँ पे हो रहा है। अगर यहाँ इन दोनों को सॉल्व करोगे तो आपका मिल जाएगा ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी two times of four A square plus four यानी एट ए स्क्वायर प्लस एट हो जाएगा, और प्लस ये फोर ए स्क्वायर है, ये बराबर पाँच सौ चार। एक बार फिर से सॉल्व कर लेना, देख लेना। तो ये आपका हो गया, हम्म, ये, फोर ए, ये कितना हो गया, फोर ए स्क्वायर और plus four square eight square plus sixteen और माइनस दो चौको आठ दूनी सोलह, ठीक है, two times of four A square plus four यानी कि एट स्क्वायर प्लस एट और प्लस फोर ए स्क्वायर, ये कहाँ से आ गया, ये प्लस फोर ए स्क्वायर तो हमने ऑलरेडी इसमें ले लिया, तो आठ आठ सोलह यानी सोलह ए स्क्वायर हो गया माइनस सोलह ए प्लस चौबीस बराबर इतना यानी कि माइनस चार सौ अस्सी इधर आएगा बराबर जीरो, यानी A square minus A minus तीस बराबर जीरो, तो यहाँ से हमारा ए बराबर छः हो जाएगा, ठीक है, ए बराबर छः हो गया। अब ए बराबर छः, ए बराबर छः भी हो गया, ए बराबर माइनस पाँच, तो माइनस पाँच ले नहीं सकते क्योंकि हमें इवन नेचुरल नंबर्स दिए गए, तो ओ सॉरी इवन और नेचुरल नंबर्स दिए गए, तो ए बराबर छः रखोगे तो आपसे कहा गया ग्रेटेस्ट नंबर कौन से, टू ए प्लस टू यानी कि चौदह, स्मॉलेस्ट नंबर कितनी हो जाएगी आठ। कहा गया कि ग्रेटेस्ट नंबर का आठ गुना यानी चौदह अट्ठे एक सौ बारह प्लस पाँच गुना स्मॉलेस्ट नंबर का यानी कि चालीस, इसका एवरेज पूछा गया, तो एक सौ चालीस, ओ, एक सौ बारह और चालीस, एक सौ बावन का आधा छिहत्तर, आसान प्रश्न था। I don't think आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आया होगा, ठीक है। अगर समझ में आया तो आपको क्या करना है, जो प्लेलिस्ट दिख रही है इस पर क्लिक करना है धाएँ धाएँ और सारी वीडियोस देख डालनी है, ठीक है। ये सारी आपको ख़त्म करनी है, आज नहीं तो कल करोगे, ठीक है, तो इससे अच्छा अभी कर लो। और ये जो ये Competition Preparation लिखा दिख रहा है, Competition Preparation, ये दिख ही नहीं रहा है, क्लिक करोगे तो चैनल सब्सक्राइब करने का ऑप्शन आएगा, सब्सक्राइब कर लेना। तो गुड लक, Telegram Channel से ज़रूर जुड़ें, बाकी शिफ्ट भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी, एम टी एस की अच्छी शिफ्ट का solution भी जल्दी प्रोवाइड कर दिया। Good luck, love you all, playlist check.